तो हम यहां हमपी में हैं एतिहासिक रूप से ये भारत के महनतम शहरों में से एक रहा है और कई आत्री जैसे पुर्टगाली, इतालवी, चीनी और अरब के लोगों ने और कई आत्रीों ने इस शहर को उस समय का दुनिया का सबसे महन शहर कहा है एक इतालवी यात्री यहां पर आए और बे कहते हैं कि ये शहर रोम से भी कहीं बड़ा और महान है ये शहर करीब साट मील की परिधी में फैला हुआ है और इसकी खुबसूरत चटाने आज भी मौजूद है जिनसे मनमोहक और जादोई उपस्थिती का तेज टपकता है मुझे इस बात की हरानी नहीं है कि उन्होंने ऐसी चटानों के बीच ये शहर स्थापित क्यों किया क्योंकि ये चटाने सुरक्षा देती है और इन चटानों की एक जादोई मौजूदगी है ये पूरी जगह चटानों से भरी है शायद हम आपको बाद में कुछ शॉट्स दिखाएं ये ये जगह चटानों से भरी है शानदार चटाने इन में से कई को मंदिर और इमारत बनाने के लिए तोड़ दिया है पर फिर भी जो जीविच चटाने हर जगह मौजूद है वो आज भी एक जादवी महौल बनाती है इस जगह का इतिहास बहुत पुराना है करीब 6,000 साल पुराना यहां ऐसी गुफाएं हैं जहां आज भी 4,000 वर्ष्ट से ज़ादा पुराने चित्र और नकाशियां है और इसे देख कर ऐसा लगता है कि अगस्तिमोनी खुद यहां आए थे हम कई वजहों से ऐसा कह सकते हैं कि उन्होंने यहां पर आकर कुछ महत्वपूर्ण कारे किये तब से यह जगह बस आगे बढ़ती रही है कई बार इसका विकास हुआ और कई बार पतन भी हुआ पर यह जगह महान कृष्ण देव राय के युक के दोरान थेरवी चौदवी शताबदी में बाकई अपनी उचाईयों तक पहुँची थी तब इसे विजनगर सामराजय कहा जाता था चौदवी शताबदी की शुरुवात में दो भाई थे जिन्हें हकका और बुकका या हरीहर और बुकका के नाम से जाना जाता है वे काकटिय सामराजय के राजयपाल थे उन्होंने प्रशासन और नीती की कला सीकी यहां आने का फैसला किया और अपना राज्यस थापित किया इस शेत्र में करनाटक के बल्लालू और ब्रहामणी सल्तनत के बीच लगातार युद्ध होते रहते थे क्यूंकि उत्तरी मुगल समराट दक्षिन की ओर बढ़ने की कोशिश कर रहे थे कई तरीकों से कई वर्षों तक 200 से जादा वर्षों तक विजयनगर समराज्य दक्षिन में इसलामी आक्रमणों को रोकने वाला एक मजबूत किला बन गया ये भी एक कारण है कि दक्षिन में इसलाम का असर और रुत्बा बहुत कम रहा विजयनगर समराज्य ही इसकी मुख्य वजय था क्यूंकि उन्होंने अपनी सेना को इस तरह से तयार किया था तट से तट, पूर्वी तट से पश्चिमी तट तक वे पूरी तरह से इस जगह को कंट्रोल करते थे इसलिए समुदरी व्यापार पर यही हावी थे शायद किसी दूसरे भारतिये, राजा या समराट ने समुदरी व्यापार को कभी ऐसे कंट्रोल नहीं किया जैसे विजनगर ने किया था, वे पूरी जगह पर हावी थे और वे यूरोपी और अरबी समान देश में लाते थे वे एशिया, अरब और यूरोप के साथ बड़े पैमाने पर व्यापार करते थे तो उस समय यह पूरा सामराज्य इतनी अद्भुत तरह से मौजूद था कि इसकी महिमा आप आज भी अंदेखा नहीं कर सकते तो ऐसा कैसे हुआ, इसके बारे में एक कहानी है दो भाई थे जिन्हें इसलामिक सल्तनत ने गिरफतार कर लिया था और उन्हें दिली ले जाया गया था और फिर उन्होंने मुस्लिम धर्म अपना लिया 15 साल से जादा समय तक वे सच्चे मुस्लिम बन कर रहे क्योंकि उनके लिए जंदा रहने का सिर्फ यही तरीका था फिर उन्हें यहां राज करने के लिए दिली संतनत के प्रते निधियों के रूप में यहां का गवर्नर बना कर भेज दिया गया तब वे रिशी विद्यारण्य से मिले तब उन्होंने पहला कदम उठाया विजयनगर समराज्य की पहली नीव इस तरह रखी गई थी उन्होंने इस जगे को कैसे चुना यह दिल्चस्प है अनेगुंडी नाम की एक जगा है हम अभी उस जगे से कुछ ही दूर है जब विद्यारण्य और दोनों भाई वहां पहुँचे तब वे अपने कुत्तों के साथ शिकार करने गए और वहां पांच कुत्ते और एक खरगोश था और राजा के पांच कुत्तों ने उस पर हमला कर दिया वे ये देखकर हैरान हो गए क्योंकि आम तोर पर अगर पांच कुत्ते हमला कर दे तो खरगोश पलों में मारा जाता है पर ये खरगोश उट खड़ा हुआ और पांचों कुत्तों से लड़ने लगा फिर कुत्ते खरगोश का खुंखारपन देख कर पीछे हट गए तब उन्होंने फैसला किया कि यही वो जगए है जहां वह अपना राज्य स्थापित करेंगे इसी घटना के अधार पर और इसी प्रतीक के साथ यानि चाहे आप कोई भी हो अगर आप उट खड़े होते हैं और आप कुछ भी करने के लिए तैयार हैं तो आप लड़कर जीत सकते हैं और समराज्य बना सकते हैं इस आधार पर उन्हों ने ये महान समराज्य बनाया था जो पूरे दक्षिनी प्रायद वीप में याने पूरे दक्कन में एक तट से दूसरे तट तक फैला हुआ था हुआत कर दो